नमस्कार, today himachal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना रनौट और चलिए देखते हैं शाम की बड़ी खबरों को फटाफट।
गौशाला में भड़की आग, जिंदा जली भैंस, तीन मवेशी झुलसे। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले के हुरला के समीप आने वाले जैरू में एक गौशाला में आग लगने का मामला सामने आया है। आग से एक भैंस जिंदा जल गई, जबकि गौशाला में बांधे गए तीन अन्य मवेशी झुलस गए हैं। जानकारी के अनुसार मक्खी व मच्छरों से बचाव के लिए गौशाला में ड्रम काटकर उसमें गोबर के उपले जलाए गए थे, जिससे अचानक आग भड़क गई। सूचना मिलने के बाद पुलिस भी मौके पर पहुंची और घटनास्थल का जायजा लिया। हुरला पंचायत प्रधान सीता महंत ने कहा कि आग की घटना में प्रभावित परिवार को काफी अधिक क्षति उठानी पड़ी है। उन्होंने प्रशासन से परिवार को आर्थिक सहायता देने की मांग की है। रोहतांग दर्रे के दीदार में बड़ी बाधा बन रहा परमिट, पर्यटकों ने सरकार से कर दी ये मांग। रोहतांग दर्रे के दीदार के लिए परमिट बाधा बनकर सामने आ रहा है। हर रोज बाहरी राज्यों से तीन हजार से अधिक पर्यटक वाहन पहुंच रहे हैं, लेकिन रोहतांग के लिए मात्र बारह सौ परमिट ही जारी हो रहे हैं। ऐसे में हजारों पर्यटक गाड़ी व परमिट न मिलने से रोहतांग के दीदार नहीं कर पा रहे हैं। यह ऑनलाइन बारह सौ परमिट तीन दिन एडवांस में ही बुक हो रहे हैं। परमिट के लिए मारामारी मची हुई है। हालांकि परमिट न मिलने वाले पर्यटक बारालाचा दर्रे की ओर रुख कर सकते हैं, लेकिन इन दिनों रोहतांग दर्रा पर्यटकों की पहली पसंद बनता जा रहा है। पंजाब के पर्यटक राजेंद्र व अभिनव ने कहा कि वो अपने वाहन में रोहतांग जाना चाहते थे, लेकिन परमिट नहीं मिला। उन्होंने कहा कि परमिट मिलना तो दूर, उन्हें रोहतांग जाने के लिए किराए में पर्यटक वाहन भी नहीं मिला। उन्होंने प्रशासन व सरकार से आग्रह किया है कि परमिट ना सही, लेकिन पर्यटकों को टैक्सी की तो व्यवस्था की जानी चाहिए, जिससे पर्यटक रोहतांग दर्रे का दीदार कर सके। हिमाचल में लू चलने का ऑरेंज येलो अलर्ट, इस दिन से प्रदेश में बारिश के आसार। हिमाचल प्रदेश में तीन दिन गर्मी से दो चार होना पड़ेगा। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला की ओर से सत्ताईस व अट्ठाईस मई के लिए कई भागों में हीट वेव का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। उनतीस मई के लिए येलो अलर्ट है। विभाग के अनुसार राज्य के कई भागों में तीस मई से दो जून तक बारिश हो सकती है। इससे लोगों को प्रचंड गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। लोकसभा चुनाव और विधानसभा उपचुनाव के लिए मतदान के दिन भी हल्की बारिश हो सकती है। उधर आज राजधानी शिमला व अन्य भागों में मौसम साफ बना हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, मंडी, सिरमौर, सोलन और ऊना में एक दो स्थानों पर लू चलने की संभावना है। प्रियंका गांधी बोली, धनबल से राज्य सरकार को गिराने की कोशिश की गई। चंबा के बाद शाहपुर के चंबी पहुंची प्रियंका गांधी ने मोदी सरकार पर फिर जुबानी हमला किया। इस चुनाव में हिमाचल में देश की दो सबसे बड़ी पार्टियों कांग्रेस भाजपा में टक्कर है। हाल ही में हुई दो घटनाओं से इन दोनों पार्टियों की सच्चाई जनता के सामने आई है। आपदा में कांग्रेस का एक एक नेता, एक एक कार्यकर्ता जनता के बीच रहे। पूरी कांग्रेस पार्टी एकजुट होकर जनता की मदद में लगी रही। पीएम मोदी हिमाचल को अपना दूसरा घर कहते हैं, लेकिन आपदा में एक भी बार यहां नहीं आए। हिमाचल के भाजपा के बड़े नेताओं ने भी सुध नहीं ली। प्रियंका ने कहा कि भाजपा ने अपने धन बल से जनता की चुनी हुई सरकार को गिराने का प्रयास किया। विधायकों को सौ सौ करोड़ का लालच दिया। देश के प्रधानमंत्री पर लोकतंत्र को बनाए रखने, नैतिकता को बनाने की जिम्मेदारी होती है, लेकिन वे यहां कांग्रेस के विधायकों को खरीदने का काम करवाते हैं। पीएम मोदी भगवान के नाम से वोट मांगते हैं, लेकिन भगवान का कोई काम नहीं कर रहा। सरकार बचाने का नहीं, भाजपा को सबक सिखाने का चुनाव। मुख्यमंत्री सुखविंद्र सिंह सुक्खू ने कहा कि भाजपा ने खरीद फरोख्त करके सत्ता हथियाने चाहिए, लेकिन प्रदेश को जनता ने वोट देकर कांग्रेस की सरकार बनाई है और वोट का अधिकार सबको दिया है। आजादी के सात दशक और हजारों गुलामियों के बाद ये अधिकार आम जनता को मिला है और अब पहली जून को प्रदेश की जनता भाजपा को सबक सिखाएगी और इस बार जनबल जीतेगा और धनबल हारेगा। उन्होंने ऊना के झलेड़ा में राहुल गांधी की न्याय संकल्प सभा में संबोधित करते हुए कहा कि चुनाव प्रदेश की सरकार को बचाने के लिए नहीं, बल्कि ये चुनाव भाजपा के शीर्ष नेतृत्व को सबक सिखाने का है। राहुल गांधी बोले, हिमाचल सरकार को चुरा नहीं पाएंगे नरेंद्र मोदी। राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भ्रष्टाचार कर गोवा, अरुणाचल और मध्य प्रदेश में सरकारें बनाई है, लेकिन हिमाचल प्रदेश में ऐसा नहीं होगा और हिमाचल प्रदेश की सरकार को नरेंद्र मोदी चुरा नहीं पाएंगे। ऊना में कहा कि जिस तरह से जनसभा में जनादेश मिल रहा है, उसे ये प्रतीत हुआ है और नरेंद्र मोदी का असली चेहरा जनता के सामने आ गया है। नरेंद्र मोदी और भाजपा का शीर्ष नेतृत्व भ्रष्टाचार और चोरी के बलबूते पर सरकारें चोरी करके बना रहा है। नरेंद्र मोदी भ्रष्टाचार का सेंटर है और पंजाब और महाराष्ट्र में जो हालात नरेंद्र मोदी ने बनाए हैं, अब वहां के भाजपा के नेता भी भाग भगाकर अपनी जान बचा रहे हैं, क्योंकि सासू किसान अपने हक के लिए शहीद हो गए, उन्हें आज तक शहीद का दर्जा नहीं दिया गया। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन की सरकार देश में बनने के बाद किसानों, बेरोजगारों और गरीबों के उत्थान के लिए काम किया जाएगा और जो जनविरोधी फैसले नरेंद्र मोदी की सरकार ने लिए हैं, उन्हें फाड़कर रद्दी में फेंक दिया जाएगा। हिमाचल प्रदेश में चार लोकसभा और छह विधानसभा की सीटें कांग्रेस जीतेगी और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व को मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। इधर नाहन में राहुल गांधी ने कहा कि मोदी अडानी के कारण सेब के सही दाम नहीं मिल रहे हैं।